नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। हाजिर हुए दोपहर तक की दो बड़ी खबरों को लेकर बात कर लेते हैं पहली खबर की, जहां ग्वालियर एसपी ऑफिस में पदस्थ रहे घोटालेबाज आरक्षक को पुलिस ने आखिरकार गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी आरक्षक अरविंद भदौरिया को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरक्षक अरविंद भदौरिया पर आरोप है कि उन्होंने एसपी ऑफिस में तैनाती के दौरान तकरीबन इकहत्तर लाख रुपए के सरकारी धन की गड़बड़ी की है। पुलिस अब अरविंद भदौरिया को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। ग्वालियर पुलिस अधीक्षक कार्यालय में एसपी की नाक के नीचे बिल क्लर्क लाखों का घोटाला करता रहा और अफसरों को गड़बड़ी का पता भी नहीं चला। कोष एवं लेखा ने सिस्टम की ऑनलाइन मॉनिटरिंग के बाद एसपी ऑफिस में इकहत्तर लाख रुपए की गड़बड़ी पकड़ी है। इस मामले में बिल क्लर्क अरविंद सिंह भदौरिया को प्रथम दृष्टया दोषी ठहराया जा रहा है। आयुक्त कोष एवं लेखा ने मामले की जांच संयुक्त संचालक कोष एल एन सुमन को सौंपी है। टीम में चार सदस्य रखे गए हैं। इनमें उप संचालक अर्चना त्रिपाठी, विवेक सक्सेना, नरेंद्र सिंह भी शामिल किए गए हैं। पुलिस अधीक्षक कार्यालय से पुराने बिलों की डिटेल्स मांगी गई है। कोष एवं लेखा अधिकारियों के मुताबिक पुलिस अधीक्षक कार्यालय में यह गड़बड़ी 2018 से लेकर जुलाई 2023 के बीच में की गई है। ट्रेजरी अफसर की जांच में पाया गया है कि सतहत्तर खातों में इकहत्तर लाख रुपए का संदिग्ध भुगतान किया गया है। बिल क्लर्क पुलिस आरक्षक अरविंद सिंह भदौरिया ने अपनी पत्नी नीतू के एसबीआई खाते में 17 लाख रुपए ट्रांसफर किए हैं। वरिष्ठ कोषालय अधिकारी अरविंद शर्मा ने कहा कि इस गड़बड़ी की शिकायत पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों से भी कर दी गई है और उनसे रिकॉर्ड भी तलब किया गया है। ट्रेजरी ऑफिसर अब पिछले पांच सालों में हुए भुगतान और बिलों की जांच भी करेंगे। इस तरह का मामला सामने आने के बाद एसपी ऑफिस भी सवालों के घेरे में आया है कि आखिर जिस कार्यालय में खुद एसपी बैठते हैं वहां इस तरह की गड़बड़ी का हो जाना पुलिस अधिकारियों की बड़ी चूक को दिखाता है। बात करते हैं दूसरी बड़ी खबर की, जहां Madhya Pradesh के हरदा की पटाखा फैक्ट्री में हुए विस्फोट ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया है। इस मामले में एक के बाद एक कई चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। मोहन सरकार हरदा ब्लास्ट के बाद ताबड़तोड़ एक्शन ले रहे हैं। हरदा के एसपी को एसपी और कलेक्टर को हटा दिया गया था, जिसके बाद अब हरदा में नए एसपी और कलेक्टर की तैनाती भी की गई है। बुधवार को सीएम मोहन यादव के हरदा दौरे के बाद कलेक्टर ऋषि गर्ग और एसपी संदीप कुमार कंचन को हटा दिया गया था। अब उनकी जगह पर हरदा में नए अफसरों की तैनाती की गई है। वहीं छिंदवाड़ा में भी कलेक्टर बदले गए हैं। आईएएस अधिकारी आदित्य सिंह को हरदा का नया कलेक्टर बनाया गया है। वहीं आईपीएस अधिकारी अभिनव चौकसे को हरदा एसपी बनाया गया है। आईपीएस आदित्य सिंह 2014 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। वहीं हरदा में एसपी के पद पर तैनात होने वाले अभिनव चौक से 2018 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। वहीं शैलेंद्र सिंह को छिंदवाड़ा जिले का कलेक्टर बनाया गया है। बुधवार शाम को मुख्यमंत्री मोहन यादव ने हरदा में पटाखा फैक्ट्री ब्लास्ट के घटनास्थल का दौरा किया था। इसके बाद देर शाम एसपी संदीप कुमार कंचन और कलेक्टर ऋषि गर्ग को हटाने के आदेश जारी किए गए थे। कलेक्टर ऋषि गर्ग राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित हैं। उन्होंने ही पटाखा फैक्ट्री का लाइसेंस रद्द किया था। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि उनका ट्रांसफर क्यों किया गया। एसपी संदीप कुमार कंचन को हरदा से हटाकर भोपाल मुख्यालय में पदस्थ किया गया है। वहीं कलेक्टर ऋषि गर्ग को उप सचिव Madhya Pradesh शासन के पद पर ट्रांसफर कर दिया गया है। गौरतलब है कि Madhya Pradesh के हरदा जिला मुख्यालय पर एक पटाखा फैक्ट्री में हुए ब्लास्ट ने हरदा जिले को दहला दिया है। हादसा मंगलवार सुबह 11 बजे के करीब हुआ। हादसा इतना भयानक था कि इसकी गूंज जिले में करीब 20 किलोमीटर तक सुनाई दी।